World vision India और दाऊदी बोहरा जमात ने सूखा प्रभावित पांच गांव को जल संकट से उबारने के लिए कदम बढ़ाया। Project rise water security initiative के अंतर्गत यवतमाल के इन गांवों में डैम, तालाब को बनाया जाएगा। अन्य जल स्रोतों को भी दुरुस्त किया जाएगा। इन गांवों में सावरगढ़, चीचघाट, वडनेर, जवाहर, मुरझेड़ी और मारकंड गांव शामिल है। प्रोजेक्ट के संबंध में सोमवार को प्रेस क्लब में पत्र परिषद का आयोजन किया गया था। इस दौरान दाऊदी बोहरा जमात nagpur के प्रमुख शेख कौसर खमूशी ने बताया कि मानवता के मद्देनजर जमात की ओर से विभिन्न कार्यक्रम किए जाते हैं। ऐसा ही एक कार्यक्रम प्रयास सूखा प्रभावित परिवारों तक पानी पहुंचाना है, ताकि उनके जीवन स्तर को सुधारा जा सके। वर्ल्ड विजन इंडिया के डायरेक्टर सोनी थॉमस ने एक वर्ष के इस प्रोजेक्ट में वाटर हार्वेस्टिंग के माध्यम से ग्रामीणों को खुशहाल किया जाएगा। मानसून के पूर्व तालाबों और डैम को पूरा किया जाएगा ताकि जल संग्रहण किया जा सके। नौ सौ परिवार से लाभान्वित होंगी। वर्ल्ड विजन इंडिया के डायरेक्टर जोमोन बेबी ने बताया कि किस तरह यवतमाल में जल संकट से ग्रामीण प्रभावित है। उन्होंने बताया कि इस प्रोजेक्ट में स्थानीय नागरिकों को भी शामिल किया जाएगा। जनवरी दो हज़ार इक्कीस में यह प्रोजेक्ट पूरा होगा। दाऊदी बोहरा जमात nagpur के प्रतिनिधि शेख शब्बीर फिदवी ने बताया कि जमात की ओर से प्रतिवर्ष गर्मी में कुछ गांव में टैंकर की सहायता से जलपूर्ति का कार्य किया जा रहा है, जो आगामी समय में भी जारी रहेगा। पत्र परिषद के दौरान मुंबई के पी आर ओ मुर्तजा सादरीवाला और nagpur के पी आर ओ हसनैन शाकिर और तैयब आरिफ मौजूद थे। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ अभिषेक पानसी की report, I N B C N news Nagpur.